किसानों की समस्या का समधान किया जाए नहीं तो होगा चक्का जाम शिफपुरी जिले की खनी अधाना तैसिल के बामोर कला में किसानों की महापंचाइद में पंजाब सिंह यादब का फूल मालायवं तिलक लगा कर मिठाईया खिलाकर डीजे के साथ स्वागत किया गया पंजाब सिंह यादब ने कहा कि जब यक्ति को प्यास लगती है नदी से नहीं पूछता कि आप कहा से आएं वह पाने पीता है इसी प्रकार जब कोई निता किसी भी छेतर से आता है तो जनता की सेवा करने के लिए आता है इसलिए समस्याइव के साथ खड़ा है वही नेता होता है कि जो समस्या जैसे बिजली की समस्या ऐवं सूखा पढ़ जाने से किसानों को मुहापजा दिये जाए हरी जनory 47 की जमीन के पटे हैं वह अमल में किये जाएं मैर बनी ही बंती ही ख gracious खी ही किसानों के लिए है जली जीवन है अगर मैंने नहर खुलवा दी तो कोई तीद नहीं मार दिया हमने पांच दिन अधकारियों से बात की पूरे सब को पता है और वो नहर जब अधकारियों ने कहा गी आज 12 बज़े खुल जाएगी जैसे जिलाबना संगर समिती ने मेसेज डाला तो सभी लोगों हम तो यह कहते कि भी यह तुम ने कराया बस ऐसे काम कराते रहो जनता के लिए हम चाहते हैं हमारा मुद्द ही है कि नौजवान जा गए चोटे-चोटे बड़े-बड़े नौजवान इंसे तागत पर कोई नहीं है जैसे अपने हक के लिए जाग जाएंगे ना नेताओ मेर मकसद है मैंने कहा था चाहिए जब एक दुकान खुली होती है तो अपने भाव की रेट पर किसानों को माल देता है लेकिन जब जुकाने को जाती है तो औरम आदमी के विए मैं कम में रहने मों से ले जा वहत प्लब है कि इतनी दुकानें हम कुल देंगे कि नेतागरी को भ पर देखाएं के लिए जनता चौपाल लगाएं तब नेता पहुंचें और सो माला पैन के चले जाएं आप नेता ओंको जनता के बीच में घर घर जाना पड़ेगा और पूछना पड़ेगा कि बताओ तुमारे गाउं की समस्या क्या है जब तक हम लोग चैन्चे नहीं सोगे जब तक नेता गाउं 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 जाकर गाउं गाउं की समस्याओं को हल कनने का काम नहीं करेंगा लगातार पैतित सालों से आपकी सिवा में है तत्वर आरके ज्वलर्स छत्ता बजार हुलिकेट मत्रा इनका नमबर है 7669181040